जय जय महावीर बजरंग बली बजरंग बली मोरी नाव चली। जय जय महावीर बजरंग बली। ॐ मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरं यूतमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपदे। बोलिए बालाजी महाराज की जय। अगर आपका व्यापार नहीं चल रहा, आपकी दुकान नहीं चल रही, तो आप बिल्कुल भी परेशान, उदास मत हो, क्योंकि समस्याएं हैं तो समाधान भी है। ग्रह अगर खराब हैं तो उनके निदान भी हैं। बहुत सारे साथियों के प्रश्न आते हैं कि पंडित जी दुकान को चलाने का कोई उपाय बताएं, और आप सभी को ये ज्ञात भी है कि मैं आपके लिए अच्छे-अच्छे ज्योतिषीय उपाय जो दुकान की बिक्री को बढ़ाने वाले होते हैं आपको बताता रहता हूँ। इसी तरह से श्रद्धा भाव से आप उन उपायों को करते रहें। भगवान की कृपा से आपकी दुकानदारी में कभी भी कोई रुकावट नहीं आएगी। प्यारे बंधुजनों, कई बार हमारी बहुत अच्छी चलती हुई दुकान बंद पड़ जाती है और दुकान का काम बिल्कुल ठप हो जाता है। उसके कई कारण हो सकते हैं। आपकी दुकान को किसी की नज़र लग जाती है या दुकान पर नकारात्मकता बहुत ज़्यादा हो जाती है, दुकान पर किया कराया का बंधन बन जाता है, दुकान पर किसी की बद्दुआ लग जाती है। ये सभी ऐसे प्रमुख कारण हैं जिनकी वजह से हमारी दुकान चलना बंद हो जाती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दोबारा आपकी दुकान कभी चलेगी नहीं।
बिल्कुल आपकी दुकान चलेगी भी और आपके ऊपर माता महालक्ष्मी जी की कृपा भी होगी। केवल आपको ज़रूरत है सही उपाय करने की। भगवान की कृपा से आपका सारा काम पहले की तरह अच्छा हो जाएगा। बहुत दिनों से बहुत सारे भक्तजनों के कमेंट आ रहे थे कि पंडित जी, हमारी दुकान बिल्कुल ठप हो गई है, सारा दिन में दुकान में एक भी ग्राहक नहीं आता, दुकान में बिल्कुल भी सेल नहीं हो रही है। तो मैं आप सभी भक्तों को बताना चाहता हूँ कि आज का यह एपिसोड आप सभी भक्तों के आग्रह पर, आपकी रिक्वेस्ट पर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। और इस उपाय को अगर आप करते हैं तो आपकी दुकान खूब चलेगी। तो चलिए शंकर भगवान को प्रणाम करते हुए आज के एपिसोड को प्रारंभ करते हैं। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्। बोलिए शंकर भगवान की जय। नमस्कार, सुस्वागतम, आभार। आप देख रहे हैं Jyotish Miracle और मैं पंडित Nitin शास्त्री आप सभी भक्तों का आज के एपिसोड पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और प्रभु श्री रामचंद्र जी की कृपा आप सभी के ऊपर बनी रहे। यह उपाय आप करिए और कुछ टाइम में ही आपकी दुकान चलने लगेगी। बहुत शक्तिशाली ये उपाय है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं और जितना ज़्यादा श्रद्धा और विश्वास के साथ इस उपाय को आप करेंगे उतना ज़्यादा इसका रिजल्ट आपको मिलेगा। तो उपाय कुछ इस प्रकार है।
शनिवार के दिन आपने इस उपाय को करना है। शनिवार की शाम को आपने एक मिट्टी के दीपक में रुई की बाती लगाकर और उसमें सरसों का तेल आपने दीपक में डालना है। इस दीपक को आपने जला लेना है और सरसों के तेल के इस दीपक को जलाकर इसके अंदर दो लौंग, जो छोटी लौंग होती है वो थोड़ी पीली सरसों डाल देनी है। अब इस दीपक को अपनी पूरी दुकान में आपने सात बार घुमाना है और घुमाने के बाद अपनी दुकान में ही दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके इस दीपक को आपने रख देना है। शनिवार की शाम को सूर्य के अस्त होने के बाद आपने इस कार्य को करना है। नौ शनिवार तो आपको ये प्रयोग करना है और अगर आप लाइफ टाइम के लिए चाहते हैं आपकी दुकान अच्छी चले तो इस उपाय को आगे के लिए भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं। नौ शनिवार से ज़्यादा भी इस उपाय को आप कर सकते हैं। ये कार्य आपने कर देना है। परम पिता परमात्मा की कृपा से आपकी दुकान चलने लग जाएगी। अगर आज के एपिसोड से जुड़ा हुआ आपका कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना वह प्रश्न पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे अगले एपिसोड में मुलाकात होगी किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय माता की।